नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड स्वागत करता हूं आप सभी का चहेते चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर। वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों की सबसे बड़ी समस्या कि आपके फार्म पर जो मुर्गियों के छोटे चूजे हैं उनके पिछवाड़े पर जो वहां पर बीट है वह चिपकी हुई दिखाई दे रही है। यह फिलहाल की है सबसे बड़ी समस्या, यह फिलहाल का है सबसे बड़ा सवाल कि आखिर जो मुर्गियों के छोटे छोटे चूजे हैं उनके पिछवाड़े पर बीट क्यों चिपकती है और बीट चिपकने के बाद वह बीट जो है दोस्तों सूख जाती है और जो प्रोसेस होती है बीट होने की वह जाम हो जाती है और उसकी वजह से दोस्तों सामान्य तौर पर यह चूजे एक्सपायर हो जाते हैं। ऐसी परिस्थितियों में अगर आपके फार्म पर भी 12 से लेके 15 दिनों के चूजों में यह समस्या है तो असल में यह समस्या निर्माण होने के वजह कौन सी है और ऐसा कौन सा वह उपाय है कि जिसका इस्तेमाल करने से इस समस्या से हमें 100% सॉल्यूशन प्राप्त हो जाएगा। इसके बारे में सटीक जानकारी आज के इस वीडियो में दी जाने वाली है, इसीलिए यह वीडियो आप शुरुआत से लेकर यहां पर आप अंत तक देख लीजिए। यह वीडियो अंत तक देखते हुए यदि आपको पसंद आ जाए तो जरूर इस वीडियो को यहां पर लाइक कर दीजिए। ज्यादा से ज्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक यह वीडियो पहुंचाने के लिए जरूर इस वीडियो को आप शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए जरूर इस वीडियो की लिंक को यहां पर शेयर कर दीजिए। रहा होगा यदि आपका सब्सक्राइब करना तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से मैं हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को तो मैंने यहां पर आपको अपना माना है, अगर आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहाँ पर मानते हो तो जरूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आ जाइए। वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों का सबसे बड़ा सवाल, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों की सबसे बड़ी समस्या कि हमारे फार्म पर जो मुर्गियों के छोटे छोटे चूजे हैं उनके पिछवाड़े पर बीट चिपकी हुई रहती है और उनके पिछवाड़े में जो बीट होती है वह सूख जाती है और जो बीट होने की प्रोसेस होती है दोस्तों वह वहां पर जो है खंडित हो जाती है। और ऐसे में दोस्तों पहले तो यह चूजे कमजोर हो जाते हैं और उसके बाद यह चूजे मर जाते हैं। ऐसे में मुर्गियों की बीट वहां पर पिछवाड़े पर चिपकना, मुर्गियों की बीट वहां पर सूखी सूखी होना, यह किसी बीमारी का लक्षण है क्या? अगर हाँ तो कौन सी बीमारी है, क्या है इसका समाधान, क्या है इसका सॉल्यूशन, इसके बारे में आज हम जो है दोस्तों जिक्र करने वाले हैं, जिससे आपकी फिक्र हो जाएगी दोस्तों यहां पर छू। तो दोस्तों इस सवाल का जवाब दूं और आपके सामने प्रस्तुत वीडियो में विस्तृत जानकारी दूं, उससे पहले आप सभी के लिए मैं खुश खबर लेकर आया हूं दोस्तों कि मुर्गी पालन के व्यवसाय से जो लाखों का मुनाफा कमाना चाहते हैं तो उनके लिए खुश खबर है कि आज तक आपको बताने वाला कोई नहीं था, आपको सिखाने वाला कोई नहीं था, समझाने वाला कोई नहीं था। लेकिन यहां से आगे इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से दोस्तों आपको हम बताएंगे, दिखाएंगे, सिखाएंगे, जिसके माध्यम से उत्पादन से लेकर बिक्री तक सटीक जानकारी पाकर आप भी दोस्तों इस व्यवसाय के साथ जुड़कर कमा सकते हो लाखों का मुनाफा। लेकिन इसके लिए आपको इंडियन मुर्गी पालन के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ होगा दोस्तों जुड़ना। तो फिर इंडियन मुर्गी पालन के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में किस प्रकार से सहायता होती है समझाता हूं। इस ट्रेनिंग प्रोग्राम में दोस्तों उत्पादन से लेके बिक्री तक पूरी पूरी आपको जो है दोस्तों सहायता की जाती है, जिसमें फीड का खर्चा घटाने के लिए आपको पूरा सपोर्ट किया जाता है। साथ ही साथ में दोस्तों आपकी मुर्गी और चूजे इन पर बीमारी ना आए, इसीलिए टीकाकरण कब और किस किस प्रकार से करना है इसकी जानकारी दी जाती है। आखिर में आपकी मुर्गियों पर यदि समझो कोई बीमारी आ गई, चूजों पर कोई बीमारी आ गई तो किस प्रकार से उसका इलाज करना है इसकी भी जानकारी यहां पर जो है दोस्तों आपको दी जाती है।
साथ ही साथ में दोस्तों हैचरी का इस्तेमाल करके, यानी कि चूज़े निकालने वाली मशीन का इस्तेमाल करते हुए ज़्यादा से ज़्यादा चूज़ों का प्रोडक्शन प्राप्त करना और आपके पास जो तैयार होने वाले चूज़े हैं दोस्तों, तो इन चूज़ों की ब्रूडिंग, फीडिंग और उनका संगोपन, पालन पोषण किस प्रकार से करना है इसकी जानकारी। और आखिर में आपके पास जो कुछ प्रोडक्शन तैयार होता है, यानी देसी मुर्गी, देसी मुर्गा, देसी अंडा, देसी चूज़ा, इसके मार्केटिंग के लिए हमसे जो सहायता हो पाए हम करते रहते हैं। तो इसका मतलब है दोस्तों कि आपको इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में उत्पादन से लेकर बिक्री तक पूरी सहायता की जाएगी, जिसके माध्यम से दोस्तों आप इस व्यवसाय में जुड़कर हमारे मार्गदर्शन में आसानी से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर पाओगे। अगर आपको भी हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ना है तो आप एक काम कीजिए, चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर फ़ोन कर दीजिए। जैसे ही आपका कॉल चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आ जाएगा, अब आपकी बातचीत हो जाएंगी मेरे साथ और मैं उसके बाद आपको समझाऊंगा किस प्रकार से हमें आगे बढ़ना है, हम किस प्रकार से आपकी सहायता करेंगे। उसके बाद मैं मेरा व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ जो होगा उस पर आपको जो है पूरा नाम, पूरा पता, छह अंकों का पिन कोड और आधार कार्ड का अगला पिछला फोटो भिजवाना। इतनी जानकारी भेजने के साथ मैं मेरा जो है दोस्तों आपको फ़ोन पे, गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ eight two six five zero double eight four six zero भेजूंगा। उस पर पाँच सौ रुपये उसको आपको स्क्रीनशॉट भिजवाना है। जैसे ही आप ये प्रोसेस कंप्लीट करोगे दोस्तों आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा दोस्तों 500 का स्क्रीनशॉट आने के बाद, और उसके बाद केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर आपको उत्पादन से लेकर बिक्री तक ऐसी सटीक जानकारी मिलेगी जिससे दुनिया की कोई भी ताकत आपको इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा मुर्गी पालन के व्यवसाय में प्राप्त करने से वंचित नहीं कर पाएगी। तो ऐसे में दोस्तों अगर आप हमारे साथ जुड़कर कमाना चाहते हैं लाखों का मुनाफा, तो आज ही दोस्तों आप इंडियन मुर्गी पालन के साथ जुड़ने के लिए कॉल कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर eight four two one eight two six two six two, नसीब बदलने वाला नंबर है यह। अब जो है दोस्तों और एक खुशी खबर कि हमने इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से एक व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। अगर आप इस व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़ना चाहते हैं तो दोस्तों आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आइए, व्हाट्सएप ग्रुप के लिंक को टच कर दीजिए और मुफ्त में हमारे साथ जुड़ जाइए। तो दोस्तों यह हो गई आपके लिए फतेह की बातें। अब आते हैं दोस्तों हमारे क्वेश्चन और उसके आंसर पर सवाल, जो कि उसका जवाब मैं दे रहा हूं। समस्या और सवाल कौन सा है दोस्तों कि हमारे जो छोटे छोटे चूजे हैं, किसी के पास पाँच दिन के, सात दिन के, आठ दिन के, दस दिन के, बारह, पंद्रह, बीस दिन के, इन चूज़ों की बीट क्या है पिछली साइड पर चिपक रही है, वो सूख चुकी है और जहां से बीट आना बंद हो चुका है, जाम हो चुका है। ऐसा क्यों होता है? अमूमन यह देखा गया है कि जब जो हमारे छोटे छोटे चूज़े होते हैं उनके शरीर में पानी की मात्रा अधिकतम जो है दोस्तों कम लेवल पर पहुंच गई। मैं क्या बता रहा हूँ समझ लीजिए कि अगर उनके शरीर में पानी का जो प्रतिशत है बहुत निचले स्तरों पर आ जाए तो उनका जो शरीर होता है दोस्तों, उनके शरीर में पानी का प्रतिशत कम होने की वजह से जो कुछ फीड होता है वह हजम होने में तकलीफ होती है। शरीर में पानी की निकासी अगर कम हो, पानी अगर कम हो तो जो कुछ खाया है उसके लिए उपलब्ध पानी अगर कम गिरने लगे तो सूखा सूखा ही फिर ज़्यादातर वहाँ पर डाइजेस्ट होता है। डाइजेस्टिव सिस्टम में फिर सूखा फिर ज़्यादा चले जाने की वजह से जब पिछवाड़े के तरफ वह जो है बिग इंटेस्टाइन की तरफ से जो यानी कि बड़े आंत होते हैं उसके माध्यम से जब यह बाकी जो डाइजेस्ट होने के बाद बचा कुचा है जो टॉयलेट के माध्यम से बाहर जाता है वह वहां पर रुक जाता है। अब रुकने की वजह से क्या होता है कि जो एक फ्लेक्सिबिलिटी पानी के माध्यम से होनी चाहिए वहां पर नहीं है, तो उसके माध्यम से वो क्या होता है कि पूरी तरीके से बाहर नहीं जाता। एक तो वो चिपक जाता है, नहीं तो लटक जाता है, नहीं तो सूख जाता है, नहीं तो वहीं पर भी वो वहां पर रह जाता है और ऐसा जो सूजन है बहुत बड़े पैमाने पर आई है ऐसा हमें लगता है। आपके सामने जो समस्या है गलत नहीं है, सौ प्रतिशत सच समस्या है दोस्तों, लेकिन इसका जवाब मैं अभी आपको देता हूं। ये क्यों हुआ आपको समझाया, अभी करना क्या है। पहले तो मैं बताता हूं कि यह समस्या आने के बाद क्या करना है, यानी कि चलो चिपक चुकी है टॉयलेट तो क्या करना है। तो पहले आपको थोड़ा पानी लेना है दोस्तों, थोड़ा आपको गुनगुना पानी लेना है। गुनगुना पानी लेने के बाद क्या करना है दोस्तों कि उसके पिछवाड़े के तरफ जो है ना दोस्तों ये पानी लेकर हाथों में वो रगड़ना है, यानी कि मलना है दोस्तों, जिससे क्या हो जाएगा कि वो जो टॉयलेट है वो वहां पर जो है थोड़ी थोड़ी करके निकलना शुरू हो जाएगी। अगर थोड़ी टॉयलेट निकल कर जगह वहां पर जो है दोस्तों आपने थोड़ी फ्रेश कर ली तो उसके माध्यम से थोड़ा थोड़ा करके पूरी टॉयलेट बाहर आने लगी। एक बार पूरी टॉयलेट बाहर आ गई तो वो उसका जो मार्ग है प्रशस्त हो जाएगा और उसके बाद वो टॉयलेट वहां पर जो है दोस्तों रुक नहीं जाएगी, जिससे उस चूजे का बचाव हो जाएगा। कोई कोई क्या करता है कि इसके बाद थोड़ा ऑयल भी लगा देता है। मैं गलत नहीं कहता हूं कि अगर वहां पर थोड़ा जख्म हुए तो ऑयल लगाए, लेकिन ऑयल से अच्छा डेटॉल से उसको पोंछ लीजिए दोस्तों, क्योंकि ऑयल लगाएंगे तो और वहां पर जो है मट्टी वगैरह चिपकने का डर है, जिससे और वहां पर सूखापन आएगा। तो ये सबसे महत्वपूर्ण बात कि इस प्रकार से आपको टॉयलेट पहले निकाल कर लेनी है। अब दूसरी बात कि अब यह समस्या हमारे फार्म पर छोटे चूजे में आए ना, इसलिए क्या करना है, तो हमें क्या करना है दोस्तों कि यह समस्या आने से पहले हमारे फार्म पर जो छोटे चूजे हैं उनको शुरुआती तौर पर गुड़ का पानी थोड़ा कम देना है और ज़्यादा से ज़्यादा जो हम सोडा डालते हैं कि हमारा दूध वगैरह ख़राब ना हो, वो जो खाने का सोडा कहते हैं ना, वो डालना है थोड़ा। और वो अगर आप आठ पंद्रह दिन में यूज़ करेंगे तो इनकी जो वहाँ पर पेट की जो पूरी रचना है वो ठीक ठाक ढंग से वहाँ पर जो है बेटर तरीके से काम करना शुरू कर दी। इससे क्या होगा कि जो बीट है उसका संचालन बहुत बढ़िया तरीके से होगा। और साथ ही साथ में थोड़े ऑयली प्रोडक्ट भी अगर आप खिलाओगे, जैसे कि सोयाबीन अगर खिलाओगे उसको बारीक पीसकर, नहीं तो थोड़ा थोड़ा ऑयल अगर मिक्स करके डालोगे, यानी कि समझो आपके पास मकाई का फीड यानी कि प्री स्टार्टर हो गए, जो कुछ फीड है तो उस फीड में थोड़ा आप ऑयल मिलाइए, यानी कि एक किलो में पचास से सौ एम एल अगर ऑयल मिला कर दोगे तो इसके माध्यम से भी उनके शरीर में फ्लेक्सिबिलिटी आ जाएगी। और जहां से बीट निकलती है वहां पर फ्लेक्सिबिलिटी रहेगी, अगर ऑयलीनेस रहेगी तो वो जो टॉयलेट है बहुत आसानी से बाहर आ जाएगी, चिपकेगी नहीं। और एक बार टॉयलेट नहीं चिपकेगी दोस्तों आपकी चूज़ों की ये समस्या बार बार यहाँ पर नहीं होगी।
तो दोस्तों इस प्रकार से अगर यह करोगे तो समस्या उत्पन्न नहीं होगी और वह करोगे तो समस्या से आपको सोल्यूशन मिलेगा। यह यानी कि क्या, खाने का सोडा थोड़ा शुरुआत में देना है, गुड़ पानी कम करना है और हमारा जो बर्ड है ज़्यादा से ज़्यादा पानी कैसा पिएगा इसकी थोड़ी सी हमें जो है देखभाल करनी है। आ, उसके साथ ही दोस्तों हमें यह बीमारी होने के बाद क्या करना है दोस्तों, इसे ड्राउट भी कहा जाता है। तो पिछवाड़ा थोड़ा साफ सुथरा करके लेना है, दो तीन दिनों में पूरी एक बार टॉयलेट बाहर निकाल के लेनी है, डेटॉल से उसको पूरा वहाँ पर धो लेना है। अगर ऐसा दो तीन दिनों में कर दोगे तो उसकी टॉयलेट एक बार बेहतरीन तरीके से निकलना शुरू हो जाएगी, तो आपके चूजे पर यह संकट बार बार नहीं आएगा। तो इस प्रकार से दोस्तों आप इसका समाधान निकाल सकते हो आने से पहले और आने के बाद। लेकिन आपके फार्म पर चूजे ज़्यादा से ज़्यादा पानी किस प्रकार से किएंगे थोड़ा इस पर ध्यान दीजिए। अगर इस पर ध्यान दोगे तो मुझे लगता है सौ प्रतिशत आपके फार्म पर यह समस्या आएगी नहीं, और आ भी जाती है तो इसका प्रतिशत बहुत ज़्यादा नहीं रहेगा। तो दोस्तों यह आपकी सबसे बड़ी शिकायत थी कि हमारे फार्म पर जो छोटे चूजे हैं उनका जो पिछवाड़ा है वह जो है वहाँ पर टॉयलेट चिपक रही है, सूख रही है, तो इसकी वजह क्या है और उपाय क्या है, मैंने आपको पूरे तरीके से बताने की कोशिश की। यह जानकारी मैं मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में देते रहता हूं, जिसके माध्यम से क्या है कि मेरे साथ जो कुछ मुर्गी पालक भाई जुड़े हैं दोस्तों, जो है वह क्या करते हैं कि ये जानकारी पाकर इसका इम्प्लीमेंटेशन तुरंत कर देते हैं, जिसके माध्यम से क्या होता है दोस्तों कि उनके यहाँ पर शिकायतें कम आते हैं, सोल्यूशन ज़्यादा निकलते हैं और आज वह बहुत आसानी से लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहे हैं। अगर आपको भी हमारे साथ जुड़कर इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो आप भी दोस्तों इंडियन मुर्गी पालन के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए दोस्तों आपको कॉल करना है चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। जैसे ही आपका कॉल आएगा फ़ोन उठाऊंगा मैं, उसके बाद मैं आपको पूरी जानकारी विस्तार से दूंगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन के लिए आपको व्हाट्सएप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपका जो पूरा नाम है, पूरा पता है, छः अंकों का पिन कोड, नहीं तो आप आधार कार्ड का अगला पिछला फोटो डालोगे तो भी चल जाएगा। इतनी जैसे ही जानकारी आपके माध्यम से मुझ तक पहुंचेगी व्हाट्सएप के ज़रिए, तो आपको मैं मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठासी चार सौ साठ भेजूंगा। फिर इस नंबर पर आपको पाँच सौ रुपये भेजकर स्क्रीनशॉट भिजवाना है। जैसे ही आपका पाँच सौ रुपये का स्क्रीनशॉट आ जाएगा दोस्तों, आपको ऑनलाइन ट्रेनिंग में रजिस्टर किया जाएगा। उसके बाद उत्पादन से लेकर बिक्री तक जो जानकारी आपको दी जाएगी, उस जानकारी माध्यम से आपको लाखों का मुनाफा इस व्यवसाय से प्राप्त करने से हमारे मार्गदर्शन में अभी आपको कोई भी वंचित नहीं करेगा, बशर्ते आप कैसे तो आपको रजिस्ट्रेशन करना है, नहीं किया तो आप वहां पर वंचित रहोगे, रजिस्ट्रेशन कर दिया तो वंचित रहने की कोई संभावना नहीं। तो दोस्तों अगर आपको इस व्यवसाय के साथ जुड़कर लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है तो आप आज ही हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ जाइए। जुड़ने के लिए दोस्तों आप संपर्क कीजिए चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। साथ ही साथ में दोस्तों आपकी सेवा करने के लिए हमने इंडियन मुर्गी पालन के माध्यम से एक नया व्हाट्सएप ग्रुप बना दिया है। अगर आप इस व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होना चाहते हैं तो दोस्तों एक ही काम कीजिए, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सएप ग्रुप की लिंक है, आइए आइए लिंक को टच कर दीजिए और हमारे साथ जुड़ जाइए।
और वह भी मुफ्त में। दोस्तों इस प्रकार से हम काम करते हैं। अगर आपके मन में कोई सवाल होगी, समस्या होगी तो पूछते रहे, आने वाले वीडियो के माध्यम से सोल्यूशन देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों यह पूरा वीडियो कि जिसमें आज मैंने आपको बताया कि जो मुर्गियों के छोटे चूजे हैं उनके पिछवाड़े पर बीट क्यों चिपकती है, क्या है इसका कारण, क्या है इसका समाधान और आने से पहले हमें क्या करना चाहिए। यह जानकारी आपको अगर अच्छी लगी होगी तो कमेंट सेक्शन में लिखकर भेजिए। कुछ सवाल होंगे तो भेज दीजिए, आने वाले वीडियो के माध्यम से आपको सोल्यूशन दूंगा। पसंद आया होगा वीडियो लाइक कीजिए, किसान भाइयों तक पहुंचाने के लिए और मुर्गी पालक भाइयों तक पहुंचाने के लिए ज़रूर शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते वीडियो की लिंक को शेयर कर दीजिए। रहा होगा आपका सब्सक्राइब करना, तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से मैं हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूँ कि दोस्तों आप सभी को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को मैं अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य यहाँ पर मानते हैं तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आ जाइए, वहाँ पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते हुए ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आपको समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त Uday lad आप सभी के चाहिए चैनल इंडियन मुर्गी पालन पर आपको मिलता रहूंगा। तब तक के लिए मेरे हर किसान भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।